आप जानते होंगे, हाल ही में जो भी डेवलपमेंट अभी आपने देखी होगी, उसमें आपने नोटिस किया होगा कि भारत हर बार इंजन्स को लेकर पीछे रह जाता है। आप भारतीय एयरक्राफ्ट तेजस को ले लें, उसमें भी इंजन का मसला है। और हाल ही में एक खबर बहुत दौड़ रही है जिसमें जर्मनी फिर से अपना इंजन को भारत को देने से मना कर चुका है। वैसे उसने मना तो नहीं किया, लेकिन उसने भारत को चार साल का इंतज़ार करने को कहा है। अब यह मसला इतना सरल भी नहीं है कि भारत यूं ही हाथ में हाथ रखकर बैठा रहेगा। और ऐसा ही एक सेक्टर है स्पेस का, जिसमें भारत को कहीं ना कहीं रूस या तो फिर अमेरिका के पास जाना ही पड़ता है। और ख़ास तौर पर रूस की बात करें तो वो भारत का space sector में एक बड़ा साझेदार भी है। लेकिन आपने ये भी देखा होगा, जब यूक्रेन युद्ध हो रहा था तब रूस भी कहीं अपने क्रिटिकल कंपोनेंट्स के लिए चीन के दरवाजे में दस्तक देता नजर आया है। लेकिन यहाँ भारत की पोजीशन अलग है। क्या पता ज़रूरत पड़ने पर मदद करने के बजाय ये देश भारत का ही फ़ायदा उठाने लग जाए। तभी भारत ने सोच लिया कि अब समय आ चुका है जहां स्पेस के सेक्टर में पूरी तरह से आत्मनिर्भर बना जाए। और इसी को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने सैटेलाइट कंपोनेंट की मैन्युफैक्चरिंग को लेकर 100% फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी कि FDI सामने रख दिया है। मतलब ये हुआ कि दुनिया में जो भी बड़ी कंपनियां हैं वो भारत के साथ स्पेस के सेक्टर में मिलकर काम कर सकती हैं, वो भी बिना किसी साझेदारी के मैदान में उतर सकेंगे। और ऐसा इसलिए किया गया है ताकि भारत अपनी क्षमता बढ़ा सके, साथ ही अपनी निर्भरता को आत्मनिर्भरता में बदल सके। क्योंकि स्पेस को लेकर आप सभी जानते होंगे दुनिया के ज़्यादातर देश भारत के साथ अपने प्रोजेक्ट को साथ करने में कितने सीरियस दिखाई देते हैं। मतलब भारत ने इस सेक्टर में महारत हासिल कर ली है। अब भारत ने ऐसा इसलिए भी किया है क्योंकि आने वाले समय में भारत कई बड़े प्रोजेक्ट लॉन्च करने वाला है, जिसके लिए उसको पार्ट्स और कंपोनेंट की आवश्यकता होगी। उनको अगर फिर से आयात ही करना पड़ जाए तो ये सरदर्द बन जाएगा। यही वजह है कि अब भारत सरकार FDI को सामने ला चुकी है। जहां अभी की बात की जाए तो सैटेलाइट प्रोडक्शन को लेकर फिलहाल जो FDI है वो चौहत्तर प्रतिशत के आसपास की है। वहीं आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दें कि 2023 में चौवन नए स्पेस स्टार्टअप का उदय हुआ था, जिसमें अब इस क्षेत्र में नई कंपनियों की कुल संख्या 204 पहुंच गई है। इससे आप समझ चुके होंगे ये कैसा सेक्टर है जहां भारत हर दिन नए रिकॉर्ड के ऊपर होता जा रहा है। यही वजह है कि भारत अब बड़े ऑर्डर लेने के इरादे से अपने आप को मजबूत करने में लगा है, ताकि अमेरिका यूरोप को भारत स्वदेशी क्षमता से टक्कर दे सके। वहीं स्पेस रॉकेट की बात करें तो भारत इसमें काफी आगे निकल चुका है, जिसमें किसी और देश की तरफ देखने की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि भारत इसे स्वदेशी रूप से देश में ही विकसित कर चुका है और इसमें भारत कई पड़ाव भी पार कर चुका है। वैसे बाकी क्रिटिकल पार्ट्स और कंपोनेंट देश में ही बनाए जा सकें, इसके लिए भारत सरकार ने FDI का मास्टर स्ट्रोक खेल दिया है, ताकि भारत आने वाले भविष्य में जो भी बड़े ऑर्डर हों उनको हासिल कर सके। क्योंकि अभी ये देखा गया है कि ज्यादातर बड़े ऑर्डर यूरोप और अमेरिका के ही पाले में जाते दिखे हैं। यही वजह है कि भारत अपने आप को तैयार कर रहा है।